यदि मुझे विश्वास न होता कि जीवितों की पिर्थवी पर यहुआ की भलाई को देखूंगा तो मैं मुर्चित हो जादा यहुआ की बाठ जोते रहे है या बान और तेरा हिर्दे दिर्ड रहे हाँ यहुआ की ही बाठ जोते रहे यहां पर भजनकार दावद इस परकार से कहता है कि यदि मुझे इस बात पर विश्वास नहीं होता कि मैं परमेशर की भलाई को अपने जीवन में देखूंगा तो मैं मर जाता परंतु मैंने इस बात पे भरोसा रखा कि परमेशर जो भला है और उसकी भलाई को मैं अपने जीवन में देखूंगा इसलिए मैं आज जीवितों की पिर्थवी पर जिंदा हूँ यदि परमेशर यदि जिस परकार से मेरे दूसमन मुझे पर हावी थे यदि परमेशर मेरे साथ ना होता, यदि मैं ये विश्वास न करता कि परमेशर भला है तो वो मेरे दूसमन मुझे पर हावी हो जाते और मुझे मार डालते, मुझे फार डालते परंतु दाउद के मन में एक बात है, वो हमेशा इस बात को याद रखता है कि मुझे अपने जीवन में परमेशर की भलाई को देखना है क्योंगे मैं ऐसे परमेशर पर भरोंसा करता हूँ जो भला परमेशर है दाउद इस बात को जानता है कि मैं जिस परमेशर पर भरोंसा करता हूँ वो भला है, वो अच्छा है और इसलिए वो अपने दुख के समय, संकट के समय, अपने परिसानी के समय कि वो इस बात को याद रखता है कि मेरा परमेशर भला है और मैं इस संकट से निकल करके परमेशर की भलाई को अपने जीवन में देखूंगा चाहे वो जीवन में कैसी भी परस्तिती से गुजर रहा है लेकिन उसके मन में ये बात बैठी हुई है उसे पूर्ण रूप से भरोसा है कि मैं परमेशर की भलाई को अपने जीवन में देखूंगा तो मेरे प्रियों दाउदी इसी परकार से विश्वास करता है कि मैं अपने जीवन में परमेशर की भलाई को देखूंगा चाहे मैं कैसी भी परस्तिती से होकर गुजर रहा हूँ चाहे मैं कैसे भी कठिन समय से होकर गुजर रहा हूँ चाहे मैं जंगल से होकर के गुजर रहा हूँ परंतु आगे मैं परमेशर की भलाई को देखूंगा परमेशर मुझे इस दुख से बहार निकालेगा परमेशर मुझे इस संकर से बहार निकालेगा और फिर मैं परमेशर की भलाई को देखूंगा और जब उसने अपने मन में ये निश्चे कर लिया कि मैं परमेशोर की भलाई को देखूंगा तो उसका कभी कोई नुकसान नहीं हुआ उसने हमेशा अपने जीवन में परमेशोर के अधुद आश्यर कर्मों को देखा उसने हमेशा अपने जीवन में परमेशोर की भलाई को देखा दाउद इस बात को बहुत अच्छे से अपने जीवन में समस्ता था और इस बात को उसने अपने जीवन में ग्रहन कर लिया कि मैं हमेशा इस बात पे अड़ा रहूँगा इस बात पे विश्वास करता रहूँगा इस बात पे भरोसा करता रहूँगा कि मैं अपने जीवन में परमेशुर की भलाई को देखूंगा और जब उसने ऐसा विश्वास किया तो कोई भी दुस्मन उसका कुछ नहीं कर पाया सारे उसके सामने हार गए सब लज्जित हो गए प्रन्तो एक दावद ही था जो हमेशा खड़ा रहा और उसका सर हमेशा उचा रहा क्यों वो क्योंकि उसने परमेशुर की भलाई को देखना चाहा क्योंकि उसने परमेशुर की भलाई को देखने के लिए विश्वास किया परमेशुर पे भरोसा किया कि मैं परमेशुर की भलाई को अंत तक देखूंगा परमेशर की भलाई के लिए परमेशर पर विश्वास रखना है कि परमेशर जो भी मेरे जीवन में करता है वो हमारे लिए उत्तम होता है अच्छा होता है, भला होता है वो कभी भी हमारा बुरा नहीं करता है